आज आपके शरीर का ज्योतिषी एक्सरे होगा। आप सोच रहे होंगे ये कैसे हो सकता है। ये संभव है। ज्योतिष शास्त्र की एक शाखा होती है समुद्र शास्त्र। समुद्र शास्त्र वो ज्योतिष विज्ञान है जिसकी मदद से किसी का पूरा नेचर, एक एक राज हम जान सकते हैं। शरीर का पूरा एक्सरे हो जाता है। मैं आपको कई बार टुकड़ों में समुद्र शास्त्र की जानकारी देती हूँ, लेकिन आज तो आपको भरपूर जानकारी दूंगी। एक तरह से सामने वाला पूरा आप उसका एक्सरे कर पाएंगे। पैर की उंगली और तलवे से सामने वाले का हर राज हम खोलेंगे। एक एक नाखून बताएगा सामने वाला सच बोल रहा है या झूठ। किसी की हंसी के पीछे छिपी साजिश सामने आएगी। चेहरे की ठोड़ी बताएगी सामने वाला धनवान बनेगा या कंगाल। खर्राटे मारने का तरीका भी आपके पति के बारे में बहुत कुछ बताएगा। आज के पहले महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आपके पास पैसा नहीं आ रहा है? लक्ष्मी जी के 18 नाम एक बार सफ़ेद कागज़ पर लिखकर लाल या पिंक पेन से लिख दीजिए। अपने घर के पूजा स्थान पर ये कागज़ फोल्ड करके रख दें। काम पर जाने से पहले इस कागज़ को माथे पर लगा कर जाएं। देखिए कैसे काम बनेंगे। आज होगी आपके पैर की बात। आपके पैरों की उंगलियां बहुत कुछ बोलती हैं। अरे आप तो देखने भी लग गई, ऐसे नहीं बोलेंगी, मैं कुछ बताऊंगी उसके बाद बोलेंगी। आप जानिए कैसे। अगर आपकी दूसरी उंगली बाकी उंगलियों से बड़ी है तो फिर ये मोटोन स्टो कहलाता है। मोटोन स्टो लीडरशिप क्वालिटी का संकेत देता है। इसका मतलब ये भी होता है कि आप सफलता और पैसे से ज़्यादा शांति की चाह में हैं। अगर आपकी दूसरी उंगली बाकी उंगलियों की जगह छोटी है तो आप एक क्रिएटिव इंसान हैं। आपके पास सभी समस्याओं से निपटने के स्मार्ट तरीके होते हैं। आप मल्टीटास्कर हैं और हर काम को बहुत जिम्मेदारी से करते हैं। अगर आपकी तीसरी उंगली बाकी उंगलियों से छोटी या बड़ी है तो अगर आपकी तीसरी उंगली सारी उंगलियों से ज़्यादा बड़ी है तो आप बहुत मेहनती हैं और पैसे से मजबूत इंसान हैं। आप शक्तिशाली हैं और सामाजिक होने के साथ अपने काम को मन लगाकर करते हैं। अगर आपकी तीसरी उंगली बाकी सारी उंगलियों से छोटी है तो आप ज़िंदगी की छोटी-छोटी खुशियां एंजॉय करने में विश्वास करते हैं। आपको आपकी ज़िंदगी में गमों की परवाह नहीं होती। अगर आपकी चौथी उंगली दूसरी उंगलियों से बड़ी या छोटी है तो अगर आपकी चौथी उंगली बाकी उंगलियों से बड़ी है तो इसका मतलब कि आप संसार के सबसे ज़्यादा प्यार अपने परिवार को करते हैं। आप उन्हें इतना ज़्यादा प्यार और अटैच करते हैं कि कभी उनके बिना अपने जीवन को सोच ही नहीं सकते, ना उन्हें परेशान कर सकते हैं। अगर आपकी चौथी उंगली छोटी है तो परिवार आपके लिए उतना महत्व नहीं रखता और आप अपने परिवार की समस्या से अक्सर दूर भागना चाहते हैं। अगर आप अपनी सबसे छोटी उंगली को हिला डुला नहीं कर पाते, नहीं हिला डुला सकते, हिला कर देखिए।
आप अपनी इन छोटी उंगली को हिला डुला सकते हैं तो आप इससे क्या होगा, तो आप एक, एक लेवल और एक प्रिडिक्टेबल, आप एक तो हम ये कहेंगे कि आप एक लॉयल और प्रिडिक्टेबल इंसान हैं। अगर आप छोटी उंगली को अपने अनुसार हिला डुला नहीं पाते हैं तो आप फन लविंग और एडवेंचरस इंसान हैं। अगर आपकी उंगली बिल्कुल सही आकार में है, तो अगर आपके पैरों की उंगली बिल्कुल सही आकार में है और सेट है, तो आप एक अच्छे नेचर के इंसान हैं, आप एक अच्छे दोस्त, एक अच्छे कर्मचारी हैं। अगर आपके पैर चौड़े हैं तो आपके चौड़े पैर घुमक्कड़ होने का संकेत देते हैं, आप कभी एक जगह बैठ नहीं सकते। अगर आपके आर्क्स हाई हैं या लो हैं, अगर आपके आर्क्स जो पैरों के आर्क होते हैं वो हाई हैं, तो आप निश्चय ही एक आज़ाद इंसान हैं, आप किसी पर निर्भर नहीं रहना चाहते, अपनी ज़िंदगी के नियम खुद बनाते हैं। आपके आर्क्स लो हैं, जो पैर का ये बीच का हिस्सा उठा हुआ होता है ना, वो लो हैं, तो आप लोगों के साथ रहना ज़्यादा पसंद करते हैं और आप सामाजिक और खुले विचारों के हैं। अगर आपके पैर सपाट हैं, फ्लैट हैं, आपके पैर सपाट हैं, तो आप एक बेसिकली प्रैक्टिकल इंसान हैं जो लोगों की भीड़ से घिरे रहना पसंद करता है। अगर आपकी उंगलियां जुड़ी हुई हैं, पैर की उंगलियां अगर जुड़ी हुई हैं, तो इससे क्या होता है, तो आपके लिए आपका आत्मसम्मान बहुत मायने रखता है। आप अपने करियर को लेकर चिंतित रहते हैं। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, बहुत से लोग जो थे पहले के टाइम में, अभी भी मैं देखती हूँ कि चिन्ह पर नकली तिल बना लेते हैं। नकली तिल, तिल किसी भी तरीके के ऑब्स्ट्रक्शन को चेहरे पे शो करता है, ये रुकावट फुल स्टॉप का काम करता है, अनलेस एंड अनटिल ये सही पोजीशन पे ना हो। तो चिन्ह पर अगर आप तिल नकली बना लेते हैं तो ये आपकी ओल्ड एज में आने वाली प्रॉब्लम्स को अट्रैक्ट करने की निशानी है। नकली तिल ना बनाएं, जो कुदरत ने दिया है उसी को संभालें। अब दूसरे महा उपाय को जानने का वक्त हो गया है। क्या लंबे वक्त के बाद भी संतान प्राप्ति नहीं हो रही है? किसी भी शुभ दिन 18 पूड़ियां और आधा किलो आटे या सूजी का हलवा बनाएं। एक थाली में 7 जगह 4 पूड़ियां और उसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा हलवा जो है ये रखें। साथ ही एक साड़ी, ब्लाउज और 101 रुपये थाली के साथ रखें। इस सब के ऊपर हाथ फेर कर इन्हें अपनी सास या घर की किसी भी बुजुर्ग महिला को दे दें और उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। लेकिन हाँ, डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेते रहें। समुद्र शास्त्र की बात हो ही रही है तो आज आपको वो जानकारी दे देती हूँ जो आज से पहले कभी नहीं दी। आपकी चिन भी बहुत कुछ बोलती है। क्या बोलती है, कैसे बोलती है, आइए बता देती हूँ। नॉर्मल चिन्ह है तो ये शुभ होती है, फलदायक होती है। इस प्रकार के चिन्ह होठों से ठीक नीचे बराबर पर होती है। ऐसी चिन्ह वाले लोग हमेशा सच बोलने वाले और अपने नियमों का पालन करने वाले होते हैं। ये लोग गंभीर और कम बोलने वाले होते हैं। ये कम ज़रूर बोलते हैं, लेकिन जब भी बोलते हैं काम की बात ही बोलते हैं। इनकी बात को सिर से निकारा नहीं जा सकता। ये जो भी काम करते हैं बिना किसी लालच के करते हैं, इसीलिए ये परिवार और समाज में बहुत मशहूर होते हैं।
ये जहाँ भी जाते हैं लोग इनका मान सम्मान करते हैं। आर्थिक रूप से भी ये काफी मजबूत होते हैं। अगर गोल ठोड़ी हो, जिन लोगों की चिन गोल होती है, ऐसे लोग जो हैं छोटी-छोटी बातों पर भड़क जाते हैं। ये हर काम बहुत जल्दबाजी में करते हैं, इसीलिए कभी-कभी इनके काम बिगड़ भी जाते हैं। ये लोग खुद को गुस्सैल दिखने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये अंदर से बहुत डरते हैं। ये अक्सर उत्तेजित भी होते हैं। इतने अवगुणों के बावजूद भी इनमें कई गुण भी होते हैं। ये अपने काम के प्रति ईमानदार होते हैं और साफ स्पष्ट बोलने में विश्वास रखते हैं। अगर अंडाकार ठोड़ी होती है, इस प्रकार की चिन्ह शुभ होती है। इस प्रकार की ठोड़ी वाले लोग भावुक, नटखट, आर्ट लवर, ऊंचे विचारों वाले होते हैं। ऐसे लोग आर्ट के फील्ड में नए काम कमाते हैं। इनके जीवन में इनका जीवन एक खुली किताब की तरह होता है। इन्हें इनके जीवन में कई सफलताएं देखने को मिलती हैं, लेकिन ये कोशिश करते रहते हैं और सफलता को प्राप्त कर प्राप्त कर कर ही दम लेते हैं। अगर लंबी चिन्ह हो, जिन लोगों की थोड़ी नॉर्मल से ज़्यादा लंबी होती है, बेसिकली ऐसे लोगों में अनेक गुण होते हैं। और तो और ऐसी चिन्ह वाले लोगों को का मन स्थिर रहता है। ये एक ही लक्ष्य बनाकर लगातार उसे पाने के लिए संघर्ष करते हैं। जब तक ये अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच जाते, चैन नहीं लेते। इनका निश्चय बहुत पक्का होता है, मगर कई बार ये लोग बहुत जिद्दी और क्रोधी भी हो जाते हैं। इसी कारण ये समाज में वो मुकाम नहीं हासिल कर पाते जिनके ये हकदार होते हैं। छोटी, अगर छोटी चिन्ह हो तो ऐसी चिन्ह जो है सामान्य से थोड़ी छोटी होती है। ऐसी चिन्ह वाले लोग आलसी, असंतोषी, विवेकहीन, काम से भागने वाले होते हैं। इनके मन में कोई एम्बिशन नहीं रहता है। मुख के अंदर दबी हुई ठोड़ी, ऐसी ठोड़ी चेहरे के अंदर अगर अंदर की ओर दबी हुई होती है तो ऐसी ठोड़ी वाले लोग काफी चंचल होते हैं। साथ ही ये आलसी, निराशावादी, मायूस होते हैं। ये मानसिक रूप से परेशान नहीं रहते, इसीलिए इनमें सोचने समझने की जो क्षमता है ये भी आम तौर पर थोड़ी कम होती है। ये बहुत अधिक बोलने वाले होते हैं, लेकिन ये क्या बोल रहे हैं और क्यों बोल रहे हैं इस बात का अंदाज़ा इन्हें भी नहीं होता। ज़्यादा बोलने के कारण लोग इनसे थोड़ा दूर भागते हैं। ये लोग किसी भी कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं, लेकिन कभी-कभी उत्साह में ये लोग गुस्से की वजह भी बन जाते हैं। परिवार में इनका कोई मान, खास मान सम्मान नहीं होता है। जिन लोगों की चिन्ह चेहरे से थोड़ी आगे निकली हुई होती है, ऐसे लोग अपने काम के लिए मेहनती होते हैं, लेकिन फिर भी इनमें बहुत से अवगुण भी होते हैं। ऐसी चिन्ह वाले लोग स्वार्थी होते हैं, पैसों के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इन पर आसानी से भरोसा नहीं किया जा सकता। ये लोग बिना बात पर किसी से भी लड़ने को तैयार रहते हैं। अगर किसी की स्क्वायरिश चिन्ह हो तो ऐसे लोग आमतौर पर आर्थिक रूप से संपन्न होते हैं। इनके पास धन दौलत की कोई कमी नहीं होती। इनके पैसे के कारण इनमें कई अवगुण भी आ जाते हैं, इसीलिए ये थोड़े आलसी भी होते हैं। इनके पास अपने आराम का हर सामान उपलब्ध होता है। ये कोई भी काम दिल से नहीं करते, इसीलिए लोग इनसे काम कम करना पसंद करते हैं।
मगर इनसे डर के कारण इनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं। हाँ, अगर ऐसे लोग काले हों तो इनमें उत्तेजना और उत्सभ्यता का अवगुण भी आ जाता है। अगर चिन चौड़ी हो, सामान्य से थोड़ी ज़्यादा चौड़ी होती है चिन, अगर ब्रॉड होती है, तो ऐसी चिन वाले लोग अकेले रहना पसंद करते हैं। ये अपनी दिल की बात किसी को नहीं बताते। ये लोग बहुत इमोशनल होते हैं, जो भी काम करते हैं दिल से करते हैं। इनमें बनावटीपन बिल्कुल भी नहीं होता। ये हर समय काम भावना से ही घिरे रहते हैं। इनमें कभी-कभी इनका मन बहुत चंचल भी होता है। ये लोग दिन में सपने देखने वाले होते हैं, यानी कि ये वही सोचते रहते हैं जो इन्हें अच्छा लगता है। समुद्र शास्त्र में आपकी पूरी शरीर का लेखा जोखा दिया हुआ है। अब आपको नाखूनों की बात बताती हूँ। आपके नाखून भी कई तरह के इशारे करते हैं। कौन से इशारे करते हैं, आइए जानते हैं। जिन लोगों के नाखून छोटे-छोटे होते हैं वो चाहे कितने भी ऊंचे पद पे क्यों ना बैठे हों, कितने अच्छे स्वभाव के क्यों ना हो, ऐसे लोग अक्सर असभ्य हो जाते हैं। ये अपना हित साधने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। टेढ़े और असामान्य नाखून वाले लोगों की मानसिक हालत अचानक बदलकर हिंसक हो जाती है। धब्बेदार नाखून होना भी अच्छा नहीं होता। छोटे और पीले नाखून वाले लोग अक्सर स्वार्थी हो जाते हैं। इनके अंदर तुरंत फैसला लेने की क्षमता होती है। पतले और लंबे नाखून वाले लोग जल्दी फैसला नहीं ले पाते हैं और इसी वजह से कई बार इन्हें नुकसान उठाना पड़ता है। ऐसे लोग गलत संगत में भी पड़ सकते हैं। इनके रिश्तेदार भी कई बार परेशान होते हैं। छोटे नाखून और गांठदार उंगलियां हों तो ऐसे लोग अपने लाइफ पार्टनर के इशारों पर नाचते हैं। हालांकि ये चरित्र से अच्छे होते हैं, लेकिन इन पर पूरी तरह से विश्वास नहीं करने का मैं आपको सजेस्ट दूंगी। एक बार सोचेगा जरूर करने से पहले। कठोर नाखून वाले लोग झगड़ालू होते हैं, अपनी जिद के पक्के होते हैं। ये जो ठान लेते हैं वो कर कर ही दम लेते हैं, चाहे वो फिर सही हो या फिर गलत। इन्हें किसी भी बात की परवाह नहीं होती। ये लोग जिनके नाखून चौड़ाई से ज़्यादा लंबाई लिए होते हैं, ऐसे लोग लगातार आगे बढ़ने वाले होते हैं। ये अपने जीवन में बहुत सफलता हासिल करते हैं। ये अपने फ़र्ज़ को अच्छी तरह से समझते हैं और इसे पूरा भी करते हैं। आपकी छोटी उंगली, लिटिल फिंगर के जो नाखून हैं, इस पर अगर छोटा सा दाग जब होने लगे तो आपको समझना चाहिए कि अब धन लाभ और सफलता मिलने ही वाली है और आपके सोचे हुए काम पूरे होने वाले हैं। पहली उंगली के नाखून पर अगर सफ़ेद दाग हो तो अच्छा माना जाता है। इसमें ये इशारा होता है कि आपको सोचे हुए काम से फायदा मिलने वाला है। अंगूठे के नाखून पर अगर सफ़ेद दाग हो तो प्यार में मिलने वाली सफलता की ओर इशारा करते हैं, लेकिन कई बार ये सफ़ेद दाग बदनामी का संकेत भी देता है। अगर आपके हाथ की उंगली के नाखून की जड़ में चंद्रमा जैसा आकार है तो आपको अचानक धन लाभ होने के भी योग बनेंगे। साथ ही आपको मशीनरी से भी लाभ होगा। अब आज के तीसरे महा उपाय की बात करने का वक्त आ गया है।
क्या सेहत लगातार गड़बड़ रहती है? किसी भी सोमवार को एक दस मुखी रुद्राक्ष लें, उसे गंगा जल से धो लें, इस रुद्राक्ष को एक लोटे दूध में डाल दें, फिर इसे सोमवार को शिवजी का अभिषेक करें। बाद में इस रुद्राक्ष को लाल धागे में डालकर गले में पहने, लेकिन डॉक्टर का इलाज कराते रहें, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हर किसी के हंसने का तरीका भी अलग-अलग होता है। हंसना बहुत ज़रूरी होता है, इंसान हंसना चाहिए भी, इंसान के लिए ये ज़रूरत है। लेकिन हंसने का समुद्र शास्त्र से क्या कनेक्शन है, आइए आपको बताती हूँ। खिलखिलाकर हंसना, खिलखिलाकर हंसने वाले लोग सहनशील, दयालु, सभी का अच्छा सोचने वाले, पढ़ाई लिखाई में आगे होते हैं। ऐसे लोग किसी को धोखा नहीं देते, साथ ही अपने अच्छे प्रेमी भी साबित होते हैं। ठहाका मारकर हंसने वाले लोग, जो लोग ठहाका मारकर ऊंचे स्वर में हंसने वाले लोग होते हैं, अपने जीवन में सफल होते हैं। अगर ऐसी हंसी के साथ चेहरा व्यंग से भरा हो तो उसमें अहंकार की भावना भी होती है। रुक रुक कर हंसना, हंसने वाले जो लोग होते हैं, ये इनकी मानसिक शक्ति मजबूत और कमजोर होती रहती है। शांत मुस्कान, जिन लोगों की मुस्कान शांत होती है, ये अपने मन की प्रसन्नता को जाहिर नहीं करते और गंभीर, धैर्यवान, शांतिप्रिय, विश्वासी, ज्ञानी और स्थिर होते हैं। हिनहिनाकर हंसना, घोड़े के समान हिनहिनाकर हंसने वाले लोग अक्सर गलत संगत का शिकार होते हैं। ये लोगों का फायदा उठाने में माहिर होते हैं, इन पर आसानी से विश्वास नहीं किया जा सकता। मैंने आपसे पैर की बात की थी, आपके पैर की उंगलियों की बात की थी, लेकिन क्या आपको पता है कि आपके पैर का तलवा भी समुद्र शास्त्र में बहुत अहम है? आपके पैर का तलवा क्या बताता है, आइए जानते हैं। जिन लोगों के तलवे में शुभ चिन्ह जैसे कमल का फूल, शंख, छत्र, तलवार, सांप, झंडा, बाण होते हैं, ये किस्मत वाले होते हैं। ऐसे लोग राजा के समान जीवन बिताते हैं, लेकिन ये संकेत आपको किसी बड़े एस्ट्रोलॉजर की मदद से ही दिखाई पड़ेंगे। जिन लोगों के तलवे सांवले या मटमैले रंग के होते हैं, वो हर परिस्थिति में खुश रहने वाले होते हैं। इनका सामाजिक और पारिवारिक जीवन भी सामान्य रहता है। इन्हें अपने जीवन में कई स्थानों पर घूमने का मौका मिलता है। ऐसे लोगों के पास धन की भी पर्याप्त क्वांटिटी रहती है। ऐसे लोगों को खुश रखना इन्हें अच्छी तरह से आता है। सफेद रंग के तलवे वाले लोग नशे आदि के शिकार हो सकते हैं। ऐसे लोग अच्छे बुरे पाप पुण्य का काम विचार करके करते हैं, जो उन्हें ठीक लगता है वही करते हैं। ऐसे लोगों का जीवन समाज और परिवार के लिए कष्टदायी रहता है। जिन लोगों के तलवे का रंग मटमैला होता है, वो लोग दूसरों को डरा धमकाकर अपना काम निपटवा लेते हैं। अपना काम करवाना ऐसे लोगों के लिए किसी हद तक भी ये लोग जा सकते हैं। परिवार में भी सब इनसे डरते हैं। जिन लोगों के पैरों का तलवा काला होता है, इनकी संतान को कष्ट हो सकता है। ऐसे लोग अनेक बीमारियों का शिकार भी हो सकते हैं और जीवन भर किसी ना किसी कारण परेशान रहते हैं। ये लोग जीवन भर पैसों की तंगी में जीते हैं।
जिन लोगों के तलवों में गड्ढा नहीं होता, अर्थात जिनके पैर के तलवे एकदम सपाट होते हैं, ऐसे लोग खुले विचारों वाले होते हैं। ये लोग सामाजिक जीवन जीते हैं, हर एक काम में आना इनका स्वभाव होता है। ऐसे लोग मेहनती भी होते हैं और अपने जीवन में कुछ बड़ा करने की इच्छा भी रखते हैं। जिन लोगों के तलवे की एक रेखा एड़ी से निकलकर अंगूठे के मध्य भाग तक पहुंचती है, ऐसे लोग धनवान होते हैं और उन्हें जीवन भर धन की कमी नहीं होती, लेकिन धनवान होने पर पैसे की ज्यादा चाहत रखते हैं। जिन लोगों के तलवे पीले, उंगलियां मोर के पंजे की तरह खुली खुली और पांव में नीली नसें स्पष्ट और उभरी हुई होती हैं, ऐसा तलवा हमेशा ठंडा रहता है। ऐसे लोग जीवन भर दुख पाते हैं और हमेशा पैसों की तंगी से परेशान रहते हैं। शरीर लक्षण विज्ञान के अनुसार अगर मांस वाला चिकना गुदगुदा गुलाबी और आकर्षक तलवा है, अच्छे फल देने वाला माना गया है। ऐसे सभ्य व्यक्ति के पैर की उंगलियां एक दूसरे के पास, एड़ियां गोल, तलवे हमेशा गर्म रहने चाहिए। अब जरा इंटरेस्टिंग बात कर लेते हैं। समुद्र शास्त्र में हर चीज के बारे में बताया गया है, आपके खर्राटों के बारे में भी। आइए जानते हैं आपके खर्राटे क्या कहते हैं। खर्राटों की पहली किस्म है म्यूजिकल खर्राटे। इस प्रकार के खर्राटे बहुत कम तो क्या नहीं के बराबर देखने को मिलते हैं। संगीतमय खर्राटे लेने वाले जो लोग होते हैं ये नॉर्मल होते हैं, पर ये बहुत कम मिलते हैं। इस प्रकार के खर्राटों से कोई परेशानी नहीं होती। दूसरी किस्म के खर्राटे होते हैं अचानक पैदा हो और धीरे-धीरे हल्के पड़ जाते हैं। ये खर्राटे कान फाड़ देते हैं। इस प्रकार के खर्राटे लेने वाले लोग भी सामान्य होते हैं, पर स्वभाव से थोड़े गुस्सैल होते हैं। खर्राटों की तीसरी किस्म ऐसी होती है जैसे कोई मंद मंद हंस रहा हो। इस प्रकार के खर्राटे लेने वाले लोग जो होते हैं ये डब्बू होते हैं, इनका अपना कोई फैसला नहीं होता। खर्राटों की चौथी किस्म सबसे भयानक मानी गई है। ये काफी जोर की ध्वनि करते हैं। ऐसे लोग संतोषी होते हैं। पांचवी किस्म के खर्राटे भी म्यूजिकल होते हैं। इस प्रकार के खर्राटे लेने वाले सामान्य और मीठे स्वभाव के होते हैं। ये समझौता करने वाले होते हैं। अब आज के चौथे महा उपाय की बात कर लेते हैं। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। अगर आप यात्रा में एक्सीडेंट से बचना चाहते हैं तो क्या करें? तो श्री कृष्ण शरणम गच्छामि, जिस दिन यात्रा करनी हो उस दिन सुबह इस मंत्र की दो माला का जाप करें, लेकिन गाड़ी आराम से चलाएं, रोड रूल्स फॉलो करें, साथ में उपाय कर सकते हैं। एंटरटेनमेंट की बात हम बाद में बात करेंगे, आपके कल को अच्छा करते हैं। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से, मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग कल सूर्य देव को जल जरूर दें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। वृषभ राशि वाले लोग घर में अगरबत्ती जरूर जलाएं। किस्मत साथ दे रही है आपका 78%।
मिथुन राशि वाले लोग, गायत्री मंत्र का जाप कीजिए आप। लक साथ दे रहा है आपका 68 परसेंट। कर्क राशि वाले लोग, मंदिर में धूप अगरबत्ती जरूर जलाएं। लक साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। सिंह राशि वाले लोग, गणपति जी की पूजा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 67 परसेंट। कन्या राशि के लोग, सूर्यदेव को प्रणाम करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 76 परसेंट। तुला राशि के लोग, दुर्गा जी की पूजा आप जरूर करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 79 परसेंट। वृश्चिक राशि वाले लोग, अपने ईष्ट देव को कल याद जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69 परसेंट। धनु राशि वाले लोग, शिवजी का नाम लीजिए, सब काम बनेंगे। किस्मत साथ दे रही है आपका 72 परसेंट। मकर राशि वाले लोग, मीठा कम खाइए आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। कुंभ राशि वाले लोग, हनुमान जी की आरती कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 74 परसेंट। मीन राशि वाले लोग, मंदिर में फूल चढ़ाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 77 परसेंट। फेसबुक पर संतोष शर्मा ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। बेसिकली संतोष जो हैं ये काफ़ी समय से कोशिश कर रहे हैं, फिर भी इनका अपना घर नहीं हो पा रहा और कुछ ना कुछ रुकावट आ रह जाती है, अटक ही जाता है, जिससे वो टेंस रहते हैं और उपाय जानना चाहते हैं। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें पीले कपड़े पर बैठकर और थर्सडे को गरीब लोगों को केले दान करें, आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिलेगा। अब मैं आपसे आज के पांचवें और आखिरी महा उपाय की बात करने जा रही हूँ। सवाल ये है कि क्या अपनी दुकान या कारोबार को और बढ़ाना चाहते हैं? एक कटोरी या छोटी डिबिया लें, उसमें कपूर का एक छोटा सा टुकड़ा पानी में डुबोकर रखें। इसे अपने वर्क प्लेस पर, बिजनेस प्लेस की पूर्व दिशा में रखें, कारोबार बढ़ने लगेगा। कल हम बात करेंगे आपके पति की कमर की। जी हाँ, क्योंकि उनकी कमर में छुपा है उनके प्रमोशन का राज। इस राज से पर्दा कल उठेगा। अभी मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.